Hello, good evening to all of you. मेरी क्लास में आप लोगों का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं आज मेरी इस क्लास के अंदर फिर से एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ जो कि UPSC या सिविल सर्विस एग्ज़ाम के अंदर बहुत काम आने वाला है। और मेरा ये जो टॉपिक है, ये टॉपिक है मेरा पाकिस्तान रिलेटेड। तो अभी रिसेंटली जो एक खबर आई है, उस खबर के अंदर ये बताया गया है कि पाकिस्तान को आईएमएफ से तीन अरब डॉलर का, तीन अरब डॉलर का कर्ज मिल गया है इन लोगों को। और जिसे कहते हैं ना कि डूबते को तिनके का सहारा होता है, तो पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट होने की कगार पे था। वहाँ से जैसे ही उनको तीन अरब डॉलर का कर्ज मिला तो कुछ टाइम के लिए उसने अपनी डिफ़ॉल्ट होने से कुछ टाइम के लिए अपने आप को बचा लिया। तो अब ये जो कहानी है ना, ये आज की नहीं है। दरअसल भारत से अलग होके जो ये पाकिस्तान बना उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसके बाद से ही कुछ टाइम तक तो इसकी ग्रोथ सही चलती रही, इंडस्ट्रियल इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह सही चलता रहा, पर कर्ज लेना शुरू कर दिया और कर्ज लेते लेते 1947 के बाद से इसकी हालत आज की तारीख में बहुत ही ज़्यादा गंभीर हो चुकी है। अच्छा, अब क्या हुआ था कि पिछले आठ महीने से, मतलब आठ महीने हो गए और पाकिस्तान और आईएमएफ की बातचीत कंटिन्यू चल रही है, पर आईएमएफ इनको लोन देने पे या कर्ज देने के ऊपर बिल्कुल भी राज़ी नहीं था। उसका कारण ये है <clears throat> कि आईएमएफ ने अपनी तरफ से कुछ शर्तें रखी थी पाकिस्तान के आगे, वो शर्तें पाकिस्तान मान नहीं रहा था। तो अब जाकर के ये पाकिस्तान जो है ये अपनी शर्तें मानने को राज़ी हो गया है। अब इस कड़ी के अंदर ये था कि अगस्त 2018 के अंदर भी जब imran khan सत्ता के अंदर आए थे ना, तो उस वक्त भी पाकिस्तान की हालत बहुत ख़राब थी और इस वजह से उनकी सरकार ने आईएमएफ के अंदर 6.5 यानी छः दशमलव पाँच कह लो या छः अशारिया पाँच कह लो से लेकर के सात अरब डॉलर का कर्ज का समझौता हो गया था। पर और उस वक्त जो है ना, इस कर्ज की एक दशमलव एक अरब डॉलर की राशि इनको मिलने भी वाली थी, लेकिन इन्होंने जो आईएमएफ की शर्तें हैं वो एंड वक्त में आकर के मानने से इनकार कर दिया, जिससे कि ये कर्ज भी अटक गया है। और अब जो इनकी बातचीत हुई है शहबाज सरकार के साथ, जो इनकी आईएमएफ से बातचीत हुई है, तो उसके अंदर इन्होंने इनकी शर्तों को मान लिया है। <clears throat> तो अब तीन अरब डॉलर ये और सात अरब डॉलर पहला, यानी six point five to seven जो लगभग वो था, तो दस अरब डॉलर के आसपास का इनको कर्ज आईएमएफ देने को राज़ी हो गया है। लेकिन इसके बदले जो आईएमएफ ने शर्तें रखी है, शर्तें समझ रहे हो आप, कंडीशंस, आईएमएफ ने जो कंडीशंस रखी है ना, वो कंडीशन बहुत ही थोड़ी सी पेचीदा है और ये पाकिस्तान को मजबूरन माननी पड़ेगी। अब जो शर्त आईएमएफ ने रखी है उसके अंदर सबसे पहले जो है कि बजट के अंदर बेवजह खर्च, खर्च जैसे कि आप देखो पाकिस्तान जो है अपनी आर्मी के ऊपर बहुत ज़्यादा खर्चा करता है, तो उसके अंदर भी कटौती करनी पड़ेगी। आर्मी का जो खर्चा है ना भैया, आर्मी का, उसको इनको कम करना पड़ेगा। पहले इनकी ग्रोथ यूँ जाती थी, अब इनको यूँ लानी पड़ेगी। और इसके अलावा फोकट का खर्चा, जो ये यहाँ के मंत्री वगैरह जो इधर उधर की यात्राएं जो करके घूमने फिरने की जो या, जो खर्चे हैं उनको इसको कम करना पड़ेगा। ये सबसे पहली शर्त है। नंबर दो, बिजली के बिल में जो सब्सिडी लोगों को मिलती है ना, इलेक्ट्रिक बिल के अंदर जो सब्सिडी मिलती है, उस सब्सिडी को भी ख़त्म करना पड़ेगा। मतलब जितनी बिजली का बिल आएगा पूरा का पूरा पाकिस्तानी पब्लिक को वो देना पड़ेगा। अब नंबर तीन, नंबर तीन के अंदर है विदेशी मुद्रा भंडार जो होता है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जिसको अपन लोग कहते हैं, उसके लिए आयात जो प्रतिबंध लगाए गए थे, मतलब एक्सपोर्ट के ऊपर और इम्पोर्ट के ऊपर इन्होंने जो उसके ऊपर प्रतिबंध लगा दिए थे, उसको भी उनको हटाना होगा। तो ये सारी शर्तें हैं, ये मेन शर्तें हैं जिसको आईएमएफ ने कहा है कि ये पूरी करनी पड़ेगी, तभी आपको हम वो ऋण देंगे। और ये पाकिस्तान जो है वो मानने को तैयार हो गया है। लेकिन अब इस ऋण से वो कितने टाइम तक अपने को डिफ़ॉल्ट होने से बचा पाएगा, इसका कुछ अभी आइडिया है नहीं, पर हाल फिलहाल अभी कुछ महीने के लिए तो वो बच गया है। अब अपनी कहानी आती है कि भैया आईएमएफ का ये कितना बड़ा कर्जदार है, कितना बड़ा कर्जदार है पाकिस्तान। तो देखो शुरुआत में ये है कि पाकिस्तान जब से आज़ाद हुआ है ना, तब से आईएमएफ से मिलने वाला ये तेईसवां कर्ज है। कौन सा? उसने यानी तेईस बार, तेईस बार लोन लिया है उसने आईएमएफ से। अब 31 मार्च 2023 तक पाकिस्तान का आईएमएफ पर 7.4 अरब डॉलर का कर्ज था, यानी ऑलरेडी 31 मार्च 2023 तक उसके ऊपर पहले से ही 7.4 अरब अमेरिकन डॉलर का कर्ज पहले से ही था। और उस वक़्त तक पाकिस्तान आईएमएफ का पांचवा सबसे बड़ा, यानी 31 मार्च 2023 तक फिफ्थ सबसे बड़ा कर्जदार। <clears throat> ये भी UPSC के अंदर आता है कि 31 मार्च 2023 के पहले पाकिस्तान की रैंकिंग कौन सी थी आईएमएफ से लोन लेने की, वो है फिफ्थ, पांचवा, याद रखना पांचवा। अब इसके बाद कहानी आती है कि साहब अब इनको जो है वो तीन अरब डॉलर और मिल गए हैं, तीन अरब डॉलर और मिल गए हैं और ये दस अरब के ऊपर या दस अरब के आसपास इनका लोन पहुंच चुका है। तो मैं आप लोगों को ये बता देता हूँ कि पूरी दुनिया के अंदर जो है ना, एक से लेकर के पाँच नंबर तक जो countries हैं जो कि सबसे ज़्यादा लोन लेती है आईएमएफ से, उनकी रैंकिंग मैं आपको बता देता हूँ। <clears throat> तो नंबर एक के ऊपर है अर्जेंटीना, दो के ऊपर है मिस्र, नंबर तीन के ऊपर है यूक्रेन, नंबर चार के ऊपर है इक्वाडोर। और नंबर पाँच के ऊपर है Pakistan. ये पाँच की रैंकिंग है। अच्छा, पहले मैं आपको बताता हूँ, अर्जेंटीना के ऊपर है 46.5 अरब डॉलर का खर्च, मिस्र के ऊपर है 18, ये सब अरब डॉलर्स के अंदर हैं। उसके बाद में तीसरे नंबर यूक्रेन के ऊपर है 12.2 अरब डॉलर, इक्वाडोर के ऊपर है, इक्वाडोर के ऊपर है 9 अरब डॉलर और Pakistan के ऊपर था 8.2 या 7.5 इस तरीके का कुछ लगभग था और Pakistan पाँचवें नंबर पे था। पर अब जैसे ये तीन अरब डॉलर का जो ये कर्ज IMF से जो मिला है ना, तो अब Pakistan चौथे नंबर पे आ गया है। तो ये Pakistan आ गया है चौथे नंबर पे और इक्वाडोर चला गया है पाँचवें नंबर पे। समझ में आ गई बात? तो इसको याद करने का भी एक सिंपल तरीका है कि आप बस अर्जेंटीना याद कर लो। आज की पोजीशन में आप अर्जेंटीना याद कर लो। तो अर्जेंटीना का मित्र कौन हुआ? मिस्र। मिस्र से मित्र, मिस्र से मित्र। अर्जेंटीना का मित्र कौन हुआ? यूक्रेन। तो इसके अंदर अर्जेंटीना भी आ गया, मिस्र से मित्र आ गया और यूक्रेन उसका दो मित्र हो गया। तो अर्जेंटीना का मित्र कौन है? यूक्रेन। अब यूक्रेन जो है वो दरवाज़ा खोल के बाहर गया, तो दरवाज़ा इक्वेडोर, डोर, डोर मतलब दरवाज़ा। यूक्रेन दरवाजे से बाहर गया और वहाँ उसको मिला Pakistan, और Pakistan जब उसको मिला तो यूक्रेन ने उसको धक्का देके दरवाजे के अंदर कर दिया, तो Pakistan अंदर आ गया। तो इक्वाडोर जो है वो पाँचवें पे चला गया और Pakistan ऊपर चला गया। ये एक याद करने का तरीका है, ये मैंने एक सिंपल सी चीज़ बनाई है, आप भी बना सकते हो, और भी कोई तरीका हो तो आप इसको बना सकते हो। तो ये अभी तक रैंकिंग के अंदर Pakistan चौथे नंबर पे है, 2023 मार्च के बाद में वो चौथे पे है, पहले पाँचवें पे था। हो गई कहानी क्लियर। अब इसके बाद कहानी आती है कि दुनिया में तो Pakistan पाँचवें नंबर पे आता है, पर एशिया के अंदर नंबर वन पे आता है। Pakistan नंबर वन के ऊपर आता है। IMF का एशिया के अंदर सबसे बड़ा कर्जदार कौन है? Pakistan. अच्छा, इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ कि एशिया के अंदर और किन किन देशों ने कर्ज लिया हुआ है IMF से।
एक तो है श्रीलंका, दूसरा है नेपाल, तीसरे नंबर पे उज़्बेकिस्तान, चौथे नंबर पे किर्गिस्तान, पांचवें पे आर्मेनिया, छठे पे मंगोलिया। पर ये जो छह के छह देश है ना, श्रीलंका, नेपाल, उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, आर्मेनिया और मंगोलिया, ये पाकिस्तान से काफ़ी पीछे हैं कर्ज लेने के अंदर। Pakistan नंबर वन है, नंबर वन है आईएमएफ से एशिया में कर्ज लेने के अंदर। अच्छा, इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ कि आईएमएफ ने पूरी दुनिया के अंदर 31 मार्च 2023 तक 93 देशों ने पूरी दुनिया के कर्ज ले रखा है और ये कर्ज जो है 155 अरब डॉलर का है। 93 देशों ने आईएमएफ से इंडिया international monetary fund, जो एक international bank मान लो आप, इससे 93 देशों ने टोटल कर्ज ले रखा है और उस कर्ज को जोड़ें तो वो कर्ज बैठता है 155 अरब डॉलर, 155 अरब डॉलर। अच्छा, अब मैं आपको एक चीज़ ये बता देता हूँ कि भाई पाकिस्तान को कर्ज की ज़रूरत ही क्यों पड़ी थी, क्यों होती है इसको कर्ज की ज़रूरत। सबसे पहला तो है ना, पाकिस्तान की नीति क्या रही है कि जैसे चाइना से कर्ज ले लिया अपन ने, अब चाइना से चर कर्ज ले लिया, आईएमएफ को चुकाना है तो आई तो आईएमएफ को चुकाना है तो वो किसी और देश से ले लेगा, जैसे भारत से कर्ज ले लेगा सपोज करो एक, और वो कर्ज जो है वो आईएमएफ को चुका देगा। चाइना से कर्ज लिया, अब चाइना को चुकाना है तो आईएमएफ से ले लेगा। मतलब किसी को चुकाने के लिए किसी से कर्ज लेने की नीति इसकी बनी रही है। और इस तरीके से पाकिस्तान कर्ज के जाल में इतनी बुरी तरह यार फंस चुका है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है उनके आंकड़ों के मुताबिक, जैसे भारत का स्टेट बैंक ऑफ india है, वैसे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है ना, उसके आंकड़ों के मुताबिक दिसंबर 2022 तक मुल्क पर यानी देश पर six three eight six eight अरब पाकिस्तानी रुपीस का, पाकिस्तानी रुपीस का से ज़्यादा का कर्ज है। इतनी बुरी स्थिति में फंस गया, इससे कर्ज लेके उसको दे दो, उससे कर्ज लेके इसका चुका दो, उस कर्ज कर्ज के चक्कर में ये ऑलरेडी अपने जाल में फंस चुका है और इतना ज़्यादा इसके ऊपर अभी कर्ज डला हुआ है। अब मैं आपको बताता हूँ, सेकंड जो है ना वो है खाली हुदा विदेशी भंडार, यानी इसका जो फॉरेन रिजर्व है वो नीचे की तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ जाता है लोग दूसरे देशों का, इनका नीचे की तरफ जाता है। आप ये देखो कि इस साल फरवरी तक जो पाकिस्तान का विदेशी मुद्रा भंडार था ना, वो केवल तीन अरब डॉलर ही रह गया था।
और अब ये स्थिति है करंट के अंदर कि 35 लाख डॉलर का ही इसके पास के अंदर फॉरेन रिजर्व रह गया है, यानी कि ये डिफ़ॉल्ट होने के बिल्कुल महीन लाइन पे है, पर आईएमएफ ने इसको बचा लिया। अच्छा, अब है इसकी लगातार गिरती करेंसी। अब इसके डॉलर के मुकाबले पाकिस्तानी रुपए जो है वो किस हिसाब से चलता है? जैसे भारत का जो, भारत के अस्सी रुपये अमेरिकन डॉलर के एक रुप, एक डॉलर के बराबर है, वैसे ही पाकिस्तानी रुपए america के कंपैरिजन में कितना है? तो अभी आप ये देखो, एक अमरी डॉलर का भाव करीब करीब दो सौ पचहत्तर पाकिस्तानी रुपए है। दो सौ पिचहत्तर रुपये अगर पाकिस्तानी आप दोगे तो एक डॉलर मिलेगा। दो सौ पिचहत्तर रुपये देके एक डॉलर मिलेगा, स्थिति देख लो। और भारत के अस्सी रुपये देने पे एक डॉलर मिलता है, तो स्थिति देख लो आप कहाँ से कहाँ जा रही है। ये स्थिति ऐसी है कि मतलब मई 2022 के अंदर 185 पाकिस्तानी रुपये देने पे एक डॉलर मिलता था, और अब ये स्थिति है कि दो सौ पिचहत्तर रुपये यानी करीब करीब नब्बे रुपये का इजाफा हो गया है डॉलर के मुकाबले। कितनी स्थिति ख़राब है। और आखिरी जो सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि भैया इसके यहाँ पे कर्ज लेने की इसको क्यों ज़रूरत पड़ गई, तो वो है बेतहाशा बढ़ती, बे, बे, बेतहाशा बढ़ती महंगाई, यानी कि इन्फ्लेशन रेट बहुत ज़्यादा है। इन्फ्लेशन, महंगाई कम नहीं हो रही, महंगाई बहुत ज़्यादा हो रही है। और इसकी जो इन्फ्लेशन रेट है ना वो 38% से ज़्यादा है। मतलब सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं यार इन लोगों ने। पाकिस्तान में महंगाई अड़तीस फीसदी के पार चली गई है ना, 38% से भी ज़्यादा चली गई। तो ये सारे रीज़न है कि इसको लोन लेने की ज़रूरत पड़ी आईएमएफ से। अच्छा, अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि IMF international monetary fund दरअसल है कहाँ। तो international monetary fund जो संस्थान है या जो बैंक है वो है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ america के washington DC के अंदर। washington DC के अंदर इसका मुख्यालय है या इसका जो सिचुएशन है या जो सिचुएटेड है वो washington DC के अंदर है। और इसके अंदर 190 देश शामिल हैं, 190 देश शामिल हैं इसके अंदर, मतलब वर्ल्ड बैंक के सदस्य हैं 190 देश। इसके अंदर india भी है। पर क्या आप लोगों को पता है कि india ने कितना लोन ले रखा है आईएमएफ से? मैं आपको बताता हूँ। india ने आईएमएफ से ज़ीरो रुपीज़ का लोन ले रखा है। इसका मतलब है कि भारत ने अभी तक आईएमएफ से एक रुपये भी नहीं लिया। भारत भी उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ था और भारत ने अभी तक अभी तक एक रुपये भी आईएमएफ से नहीं लिया, कितनी भी ख़राब स्थिति हो गई है। तो India is India and Pakistan is Pakistan, बाकी तो आप लोग समझदार ही हैं। तो खैर मेरा ये जो वीडियो है वो आज इसी के ऊपर था और इसके अंदर UPSC रिलेटेड चीज़ें आती है, तो मैं आपके सामने ये लाने वाला था कि भैया ये जान लो कि पाकिस्तान ने आईएमएफ से लोन क्यों लिया है। तो आज के वीडियो के अंदर मेरे इतना ही। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन की घंटी बजाना ना भूलें, नहीं तो उसके बिना आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेंगे नहीं। तो अगले भी ऐसे एक वीडियो के अंदर मैं फिर से आपके सामने प्रस्तुत करूँगा। जब तक जय हिंद, भारत माता की जय।